मैं जिस चौर के बारे में बात कर रहा हूँ उसे किसी इंट्रोडक्शन की ज़रूरत में हलो दोस्तू आज हम आप सब के लिए लेकर आए है बॉलिवुड की सबसे बड़ी फिल्म धूम फोर से जड़ी अपडेट जी हाँ दोस्तू इंडियन सिनिमा की मोस्ट अवेटेड एक्शन फिल्म धूम का चौथा पार्ट यानि धूम फोर बनने जा रही है और इस बार फिल्म में कई बड़े सिदारे नजर आने वाले है तो दोस्तू अगर आप भी जाना चाहते हैं कि आखिर क्यों फिल्म को 2015 में अनौंस करने के बाद इसे पोस्वोन कर जिया गया था साथ ही फिल्म की स्टार कास्ट क्या होने वाली है और कब तक ये फिल्म रिलीज होगी तो आप हमारे इस वीडियो को अन तक जरूर देखे दोस्तो तो फाइनली धूम फोर बनने जा रही है और इसके लिए आपको ज्यादा इंतिजार भी नहीं करना पड़ेगा साथ ही जब से फिल्म धूम फोर को लेकर खबर आई है तब से फैंस के बीच इस फिल्म को लेकर एकसाइटमेंट बढ़ गई है तो दोस्तो आपको बता दे साल 2015 में सलमान खान और रन्वीर सिंको फिल्म के लिए फाइनल कर दिया गया था और साथ ही फिल्म को धूम रिलोडेट के नाम से बनाने वाले थी लेकिन उस समय अभिशेक बच्चा ने धूम सिरीज में काम करने से इंकार कर दिया था और उनका कहना था धूम सिरीज में हीरो से ज़्यादा विलेन को बसंद किया जाता है बस यही कारण था कि अभिशेक बच्चन ने फिल्म को करने से इंकार कर दिया था लेकिन अब खबर आने की फिल्म का निर्माता अदित चोपड़ा अब फिर धूम फोर को लेकर आने वाले हैं जिसमें आपको ने विलेन, ने हीरो और बिल्कुल नई स्टोरी के साथ ये फिल्म आने वाली है इसे के साथ अपडेट निकल कर आ रही है कि धूम फोर बड़े लेवल पर बढ़ने जा रही है जिसमें हॉलिवूड लेवल के ग्राफिक्स के साथ साथ मल्टी स्टार कास भी देखने को मिलेगी और ये फिल्म एक मेगा बजट फिल्म होने वाली है अब बात करें फिल्म के स्टार कास की तो आपको बता दे फिल्म में सल्मान खान, जौन इब्रहम, शारुखान, रितिक रोशन और अक्षे कुमार जैसे बड़े स्टार्स देखने को मिल सकते है इसलिए दोस्तो फिल्म का सुपरिट होना दो तैह है क्योंकि फिल्म में बॉल्यूट के सबसे बड़े अक्षन सितारे एक साथ एक फिल्म में नजर आने बाले है इसे के साथ एक और अपडेट निकल कर आ रही है कि यश्राज फिल्म ने अक्षे कुमार को धूम फोर में विलिन के लिए कास्ट कर लिया है तो दोस्तो आपको बता दे इस फिल्म के अभी कोई आफिशल अनौस्मेंट तो नहीं हुई लेकिन कुछ खबरों की माने तो धूम फोर जल्द ही देखने को मिल सकती है बात करें फिल्म के रिलीज के तारिक की तो आपको बता दे अगर फिल्म का शूट इसी साल शुरू होता है तो ये फिल्म 2024 तक रिलीज हो सकती है तो दोस्तो आप अक्षे कुमार को विलिन को रोल में देखने के लिए कितने ज़्यादा एक्सैटेड है हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं अगर आपको हमारी विडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें शेयर करें साथ ही हमारे इस योट्योब चैनल अनकट सिनमा को सबस्क्राइब करना न भूले